दो मम्य भी किरा सूप कल जो आराग होगा च्छट वाला वो देखे सूप किस तरह से डिजाइन किया जाता है हर तरफ च्छट का देखे फ़लो यहाँ बिकड़ा है यहाँ सामने और पुरा रोड पुरी पुर सजा होगा है देखे यहाँ से कि रहे ही हैं बॉल्क माय न्यूग गाइस कैसे आप सब स्वागरे दोस्तों हमारे नए से प्यारेसे ब्लोग में तो दोस्तों आज है छटपुजा का खरना तो सबके घड़ में आज खरना होने वालाए तो मेरे घर में भी होने वाला है तो जो उसके लिए हमको धोरा सभी ज जा रहे हम और मम्मी जा रहा है मार्क waterproof कुछ समान के लिए चलते हैं तो चलते हैं tot चलते हैं सब हुदर है और मम्मी आवाज दे रहे हैं कि चल इस तो जाने के परिशान हो रहा है कि मतलब यह भी जाएगा धरड़ा मार्केट जाएगा कहां जाएगा तो तो इसका यहीं मतलब हमें सब परिशान करने वाला होता है जब भी कहीं जाओ तो इसको भी लेके जाना अखास कर अगर जो गारी का अगर जो सीन हुआ तो तब तो बंदब परिशान करना शुरू कर जुआ है क्योंकि कहां लेके जाएगे कैसे लेके जाएगे इसको मार्केट चलते हैं मार्केट जाने के जुरूत ही नहीं पर रहा है तो अभी हम आपको एक चीज़ दिखाने वाले जोगी मतलब के गाउं में मतलब घर के आगे ही मतलब दुकान अब आगे हैं मेरे घर के आगे दुकान लगा हुआ है फल पधा हर्चीज का और जो भी चीज़ चाहिए वह यहां पर आपको मिल जाएगा और मेरे घर के बील्करी कितना सजा हुआ है पुड़ा गाउं सजा हुआ है इधर देखे उदर पीछे भी फल लगा हुआ है और हम लोगा भी जा रहे हैं मार्केट दो मम्य केराज सूप कल जो आरक होगा छठ वाला वो देखेए सूप कीस तरह से डिजाइञ किया जाता है जाता हैं में डिजाइन कर आठे हैं हम लोग चैने के चार कर रहा है अब जैने के Am कि इतना वे हर तरफ छटका देखें फद हो यहां वे बिक्ड़ा है यहां वे सामने और पुड़ा रोड पुड़ी कुड़ सजा हुआ है देखें उसे